आज हम जान लेते हैं Roman Numerals 201 से 300 तक। तो 201 को हम सी सी आई लिखेंगे क्योंकि 200 को सी सी लिखते हैं और 202 को सी सी आई आई और 203 को सी सी आई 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 और यहाँ पर एक अंक यहाँ पर आई तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं होगा क्योंकि Roman Numerals का यह एक रूल्स होता है कि कोई भी एक अंक तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं हो सकता है। 204 को सी सी आई भी लिखेंगे, 205 को सी सी भी, 206 को सी सी भी आई, 207 को सी सी भी आई आई, 208 को सी सी भी आई आई आई, 209 को सी सी आई एक्स और 10 को हम एक्स लिखते हैं। और जब हम एक्स के इस साइड आई लिख देते हैं तो एक कम हो जाता है और 200 के लिए हम सी सी लिखते हैं तब सी सी आई एक्स 209 हो जाएगा और 210 के लिए हम सी सी एक्स लिखेंगे और 211 के लिए सी सी एक्स आई और 212 के लिए सी सी एक्स आई आई और 213 के लिए सी सी एक्स आई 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 और 214 के लिए सी सी एक्स आई भी और 215 के लिए सी सी एक्स भी लिखेंगे और 216 के लिए सी सी एक्स भी आई और 217 के लिए सी सी एक्स भी आई आई और 218 के लिए सी सी एक्स भी आई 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 और 219 के लिए सी सी एक्स आई एक्स और 220 के लिए सी सी एक्स एक्स और 221 के लिए सी सी एक्स एक्स आई और 222 के लिए सी सी एक्स एक्स आई आई और 223 के लिए सी सी एक्स एक्स आई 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 और 224 के लिए सी सी एक्स एक्स आई भी और 225 के लिए सी सी एक्स एक्स भी और 226 के लिए सी सी एक्स एक्स भी आई और 227 के लिए सी सी एक्स एक्स भी आई आई और 228 के लिए सी सी एक्स एक्स भी आई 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 और 229 के लिए सी सी एक्स एक्स आई एक्स और 230 के लिए सी सी एक्स एक्स एक्स।
और दो सौ इकतीस के लिए C C X X X I और दो सौ बत्तीस के लिए C C X X X I I और दो सौ तैंतीस के लिए C C X X X I I I और दो सौ चौंतीस के लिए C C X X X I V और दो सौ पैंतीस के लिए C C X X X V और दो सौ छत्तीस के लिए C C X X X V I और दो सौ सैंतीस के लिए C C X X X V I I और दो सौ अड़तीस के लिए C C X X X V I I I और दो सौ उनतालीस के लिए C C X X X I X और दो सौ चालीस के लिए सी सी एक्स एल लिखेंगे क्योंकि एल लिखते हैं पचास के लिए और जब एल के इस साइड एक्स ले लेते हैं तो दस कम हो जाता है और दो सौ के लिए सी सी लिखते हैं तब सी सी एक्स एल हो जाएगा दो सौ चालीस। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। दो सौ इकतालीस C C X L I, दो सौ बयालीस C C X L I I, दो सौ तैंतालीस C C X L I I I, दो सौ चवालीस C C X L I V, दो सौ पैंतालीस C C X L V, दो सौ छियालीस C C X L V I, दो सौ सैंतालीस C C X L V I I, दो सौ अड़तालीस C C X L V I I I, दो सौ उनचास C C X L I X, दो सौ पचास सी सी एल, दो सौ इक्यावन सी सी एल आई, दो सौ बावन C C L I I, दो सौ तिरपन C C L I I I, दो सौ चौवन C C L I V, दो सौ पचपन सी सी एल वी, दो सौ छप्पन C C L V I, दो सौ संतावन C C L V I I, दो सौ अंठावन C C L V I I I, दो सौ उनसठ C C L I X, दो सौ साठ सी सी एल एक्स। और जब हम एल के इस साइड एक्स लिख देते हैं तो दस ज़्यादा हो जाता है। और दो सौ इकसठ C C L X I और दो सौ बासठ C C L X I I और दो सौ तिरसठ C C L X I I I और दो सौ चौंसठ C C L X I V, दो सौ पैंसठ C C L X V, दो सौ छियासठ C C L X V I, दो सौ सड़सठ C C L X V I I, दो सौ अड़सठ C C L X V I I I, दो सौ उनहत्तर C C L X I X, दो सौ सत्तर C C L X X, दो सौ इकहत्तर C C L X X I, दो सौ बहत्तर C C L X X I I, दो सौ तिहत्तर C C L X X I I I, दो सौ चौहत्तर C C L X X I V, दो सौ पचहत्तर C C L X X V, दो सौ छिहत्तर C C L X X V I, दो सौ सतहत्तर C C L X X V I I, दो सौ अठहत्तर C C L X X V I I I, दो सौ उन्यासी C C L X X I X, दो सौ अस्सी C C L X X X, दो सौ इक्यासी C C L X X X I, दो सौ बयासी C C L X X X I I, दो सौ तिरासी C C L X X X I I I, दो सौ चौरासी C C L X X X I V, दो सौ पचासी C C L X X X V, दो सौ छियासी C C L X X X V I, दो सौ सतासी C C L X X X V I I, दो सौ अठासी C C L X X X V I I I, दो सौ नवासी C C L X X X I X, दो सौ नब्बे सी सी एक्स सी। और जब हम सी के इस साइड एक्स लिख देते हैं तो दस कम हो जाता है और सौ के लिए सी लिखते हैं, तब यहाँ पर सी सी एक्स सी दो सौ नब्बे हो जाएगा। दो सौ इक्यानवे के लिए सी सी एक्स सी आई, दो सौ बानवे C C X C I I, दो सौ तिरानवे C C X C I I I, दो सौ चौरानवे C C X C I V, दो सौ पंचानवे सी सी एक्स सी वी, दो सौ छियानवे C C X C V I, दो सौ संतानवे C C X C V I I, दो सौ अंठानवे C C X C V I I I, दो सौ निन्यानवे C C X C I X, तीन सौ C C C. Thank you.